नमस्कार साथियों यदि आपका income tax किसी कारण वर्ष इस वित्तिय वर्ष में कम कटा है तो आपको किसी bank के चक्कर लगाने के आउशकता नहीं है आपको क्या करना है इस वीडियो को बीना skip किये पूरा देखना है इस वीडियो में मेरा आमनिवास मेरा आपको step by step प्रक्रिया बताऊंगा जिसको यदि आपने follow किया तो निश्चिती आप capable हो जाएंगे स्वयम आपका income tax जमा करने में तो आप वीडियो को बीना skip किये पूरा अवश्ची देखिएगा साथ में यदि आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके गंटी वाले बेल आइकन क दबाकर मुझे motivate अवश्ची किजएगा और यदि आप इस वीडियो को अन्य प्लेटफोन पर देख रहे हैं तो चैनल को follow करना ना भूलेगा तो चलिए साथ यों जानते हैं income tax को स्वयम जमा करने की प्रक्रिया अपने कम कटे income tax को स्वयम जमा करने के लिए आपको क्या करना है Chrome browser में आ जाना है जहां भी आपने आपके system में Chrome browser को रख रखा है उसको आपको open कर लेना है जैसे आप Chrome browser को open करेंगे इस तरह का interface आपके सामने आएगा अब आपको यहाँ एक search बार मिलेगी यहाँ पर click कर ल सबसे उपर आएगी तो आपको क्या करना है इस website पर click कर लेना है जैसे आप यहाँ पर click करेंगे आपके सामने इस तरह का page open होकर आएगा तो आपको यहाँ लोगिन करने के लिए कहा जाएगा सात्यों यदि आपको यह page नहीं मिलता है आपके सामने login पेनल नहीं आता है तो आपको यहाँ पर क्या करना है अपने पेन नंबर जो भी है उसे user id के रूप में enter कर लेने है जैसे आप अपने पेन नंबर यहाँ पर enter करेंगे यहाँ आपको continue का option active mode में मिल जाएगा तो आपको यहाँ continue पर click कर लेना है अब आपके सामने अगला page open होकर आ जाएगा तो आ यदि आप यहाँ password देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ i button दिया गया है आप यहाँ किलिक करके जो password आपने यहाँ enter किये हैं उन्हें आसानी से देख भी सकते हैं यदि आपने सही password एंटर किया है तो आपको क्या करना है यहाँ continue का option आपको active mode में मिलेगा तो आपको continue पर click कर लेना है अब आप income tax portal में login हो जाएंगे आप से संबंदी detail आपको यहाँ पर बताई जाएगी आपको आपका advance tax जमा करना है जो कम कटा है तो एसी condition में आपको क्या करना है यहाँ आपको e-file का option दिया हुआ है तो आप यहाँ पर click करेंगे आपके सामने इस तरह से option open होकर आएंगे तो यहाँ आपको एक option मिलेगा e-pay tax का तो आपको इस option पर click कर लेना है जैसे आप यहाँ पर click करेंगे अब अगला page आपके सामने इस तरह से open होकर आजाएगा तो यदि आप मार्च लास्ट से पहले अपना income tax जमा करवाना चाहते हैं, जो आपका income tax कम जमा हुआ था, तो आपको क्या करना है, पहले नंबर का option select करना है, advanced tax 100 और आपका assessment tax 300 head में जाएगा, ये वाला option आपको select कर लेना है, जैसे आप इस option को select करेंगे, आपके सामने इस त आपको assessment year सही select करना है, आपको ये कैसे पता पड़ेगा, कि आपका जो assessment year है, वो सही है या नहीं है, तो जो भी आपने income tax गणना परपत्र तयार किया है, आप उस पर उपर देखिएगा, उस पर आपको assessment year मिल जाएगा, तो आप यहां से assessment year select कर लिजएगा, जैसे आप assessment year य यहां बताए जाएगा, तो यह information भी आपको आपके income tax गणना परपत्र पर मिल जाएगी, कि financial year कोन से का आप income tax जमा करना चाते हैं, वो आपको आपके income tax गणना परपत्र पर मिल जाएगा, उसके बाद assessment year भी आपको आपके income tax गणना परपत्र पर मिल जाएगा, तो आपको ध्यान रखना है assessment year सई select करना है उसके बाद type of payment आप से select करने के लिए कहा जाएगा तो आपको यहाँ पर click करना है आप March last से पहले आपका income tax जमा कर रहे हैं तो इसी condition में आपको क्या करना है यहाँ option दिया हुआ advanced text 100 का तो आपको यह वाला option select कर लेना है अब आपको यहाँ पर continue का option active mode में मिल जाएगा तो आपको यहाँ continue पर click कर लेना है जैसे आप continue पर click करेंगे आपके सामने इस तरह की information open होकर आएगी तो आपका जो भी text बचा है जितना text आपको जमा करना है उस text की राशी को आप यहा एक रुपय लिखा है परन्तु जो भी आपका text बचा है वो आपको यहाँ पर लिख देना है बाकि आपको यह सभी information को खाली छोड़ना है फिर आपको यहाँ आना है नीचे के और यहाँ आपको continue का option देखने को मिलेगा तो आप continue पर click कर लेगा जैसे आप continue पर click करेंगे अ उसके बाद आपको यहाँ से बेंक को सेलेक्ट करना है और यदि आप debit card से अपना payment करना चाते हैं तो आपको debit card का option भी यहाँ लेवल करवाय गया है आप debit card पर click करके अपनी bank सेलेक्ट करके जो जो भी information आप से मांगी जाती है वो information आप provide करवा दीजेगा आपका text जमा हो ज जीजेगा जैसे आप यह वाला option सेलेक्ट करेंगे वापस आपको यह bank करने के लिए कहा जाएगा तो आपको क्या करना है आपकी जो भी bank है जिस bank से आप payment करना चाते हैं उस bank को यहाँ से सलेक्ट कर दीजेगा उसके बाद आपको यह continue का option मिलेगा तो आप continue पर click कर तो आपको Pay Now पर क्लिक कर लेना है, जैसे Pay Now पर आप क्लिक करेंगे, आपके सामने Terms और Condition ओपन होकर आएगी, तो आप चाहें तो इसे Read कर लिजेगा, अन्यता आपको क्या करना है, नीचे की और आजाना है, और यहां आपको जो Checkbox दिया हुआ है, इस पर आपको क्लिक कर ले आपको यहां UPI का Option दिया हुआ है, इसके सम्मुक आपको यहां पर Arrow का जो निशान दिया हुआ है, इस पर क्लिक करना है, अब आपके सामने इस तरह की Information ओपन होकर आएगी, जिसमें आपको आपके Payment की Detail बताए जाएगी, अब आपको नीचे की और आजाना है, यदि आप Payment जो है, VPA के द्वारा करना चाते हैं, तो आप यहां पर क्लिक करेंगे, और आप यदि QR Code के थूरू Payment करना चाते हैं, तो आपको यहां पर क्लिक कर लेना है, अब आपके सामने इस तरह से QR Code open कर दिये जाएगे, आपको कितनी राशी जमा करनी है, वो राशी आपको यहा करना है, यह जो QR Code आपको यहां दिखाई दे रहे हैं, इनको आपकी app के माध्यम से scan करना है, जैसे मैं अभी आपको scan करके बताता हूं, मैंने scan कर लिया है, उसके बाद जब आप scan करेंगे, तो राशी भी आपके सिस्टम में आपको दिखाई देगी, और आपको क्या करना ह आपने जो भी आपके सिस्टम में pin set कर रहे हैं, उन pin को आपको enter कर देना है और write कर देना है, जैसे आप payment करेंगे, अब आपके सामने इस तरह का message होगा, जिसमें आपको बताया जाएगा your transaction status is success, तो आपको यहां okay का जो option मिल रहा है, इस okay वाले option पर आपको क्या करना है, click क करेंगे, कुछ time process होगी, अब आपके सामने इस तरह की information open होकर आएगी, सब दूर आपको यहां right का निशान दिखाए देगा, आपको यहां लिखा मिलेगा, the challenge payment is successful, आप यदि आपके challenge को download करना चाते हैं, और साथ यहां आपको download करके भी रखना होगा, तो आपको यहां पर download का option दिया हुआ है, तो आप यहां download पर click कर लिजेगा, जैसे आप download पर click करेंगे, कुछ time में आपका challenge जो है, वो generate होकर आपके system में PDF के रूप में download हो जाएगा, अब आप अपने payment की और detail देखना चाते हैं, तो आपको क्या करना है, पेज को scroll up कर लेना है, जैसे आप page को scroll आप करेंगे, आपको यहां संपूर्ण payment की detail बता दी जाएगी, अब आपको मेंने कहा है कि इस चालान को क्या करना है, आपको download करके रखना है, तो फिर से आपको यहां नीचे भी download का option देखना को मिलेगा, तो आप यहां पर click कर लिजेगा, जैसे आप यहां पर click करेंगे, यह जो चालान है, आपके system में download होकर आजाएगा, अब आप इस चालान को देखना चाते हैं, तो आप यहां पर click किजेगा, जैसे आप यहां पर click करेंगे, income tax department की और से चालान आपके सामने open होकर आजाएगा, तो आपको क्या करना, इस चालान की print out लेकर आपके पास रखन हैं, उम्मित करता हूं सात्यों, जो वीडियो में मैंने आपको प्रक्रिया बताई है, वह आपके लिए लापकारी सिद्ध होगी, यदि वीडियो आपको पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक अवश्य कीजेगा, साथ में इस वीडियो को हमारे सभी सात्यों तक पहुच